वाड़ी नगर परिषद क्षेत्र में नगर परिषद का खुद का एक भी मार्केट नहीं होने से यहां अमरावती राजमार्ग कई सालों से छोटे दुकानदारों ने पेट पालने के लिए दुकानों का अतिक्रमण किया, लेकिन गुरुवार को वाड़ी के मुख्य अधिकारी पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के आदेश पर सैकड़ों अतिक्रमण का सफाया कर दिया गया। वाड़ी नाका नंबर 10 से लेकर खड़गांव टी पॉइंट तक दोनों साइड पर लगे अतिक्रमण का सफाया किया गया। दो जेसीबी के साथ नगर परिषद के कर्मचारियों ने इस मुहिम को आगे बढ़ाया। अतिक्रमण मुहिम के चलते कुछ गड़बड़ी ना हो इसलिए वाड़ी पुलिस का तगड़ा बंदोबस्त भी रहा। नगर परिषद अधिकारियों के अनुसार हाईवे रोड से 22 मीटर तक अतिक्रमण की कार्रवाई की गई। शहर में फ्लाईओवर ब्रिज का काम युद्ध स्तर पर चल रहा है। ऐसे में वाड़ी में यातायात की समस्या बनी हुई है। शाम के समय ट्रैफिक जाम रहता है, कई दुर्घटनाएं भी होती रहती है। इस समस्या की रोकथाम के लिए सीपी ने अतिक्रमण निकालने के लिए मौखिक आदेश दिए। नागरिकों का कहना है कि नगर परिषद ने अतिक्रमण में भेदभाव किया है। अतिक्रमण की कार्रवाई सभी पर होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। कई साल से नगर परिषद के सामने बैठे फूल वाले मैयत के सामान के दुकानों को हटाया गया है। केवल एक ही मार्ग का अतिक्रमण हटाया जा रहा है। दत्तवाड़ी के भीतर खड़गांव रोड पर काटोल बाईपास पर कार्रवाई के आदेश सीपी ने क्यों नहीं दिए, ये सवाल नागरिकों ने उठाया है। अतिक्रमण निकलने से वाड़ी में सैकड़ों लोग बेरोजगार हो गए हैं। रोजमर्रा की रोजी रोटी कमाने वालों को दूसरा व्यवसाय नहीं होने से उनके परिवार पर भूखे रहने की नौबत आ गई है। वाड़ी नगर परिषद के पास खुद का मार्केट नहीं है। नगर परिषद ने मार्केट की व्यवस्था कर दुकानदारों को देने की मांग उठ रही है, लेकिन सालों से उठ रही इस मांग को यहां के नेताओं ने ध्यान नहीं दिया, जिसके कारण वाड़ी में आज भी बड़े पैमाने पर अतिक्रमण बढ़ रहा है। पहले दुकानों की व्यवस्था करे फिर अतिक्रमण निकाले, ऐसी भी दुकानदारों ने मांग की है। अमरावती रोड का जैसा अतिक्रमण निकाला, उसी तरह काटोल रोड का भी अतिक्रमण निकालने की आवश्यकता है। यहाँ पर फुटपाथ पर दुकानदारों का कब्जा बना हुआ है। इस मार्ग पर पैदल नहीं चल सकते। यातायात को इस रोड से बाधाएं निर्माण होती है। क्या यह भेदभाव नहीं है? ऐसा सवाल भी लोगों ने उठाया। साथ ही नगर परिषद के कुछ कर्मचारी द्वारा भेदभाव किया गया है। इस इमारत की सीडी अतिक्रमण आने के बावजूद भी कर्मचारी के भेदभाव से न निकालने पर लोगों में तनाव निर्माण हुआ है। जिलाधिकारी व सीपी के कॉन्फ्रेंस वीडियो कॉल द्वारा शहर के महत्वपूर्ण रास्तों का अतिक्रमण निकालने का आदेश है। क्षेत्र के महत्वपूर्ण रास्ते पर पूरा अतिक्रमण साफ किया जाएगा। Bureau report, BCN news.